दसवीं पास वालों के लिए भर्ती निकली है। intelligence bureau में खुफिया विभाग में निकली है। Ministry of home affairs government of India की तरफ से ये vacancy निकाली गई। अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे हो तो आप लोगों के लिए ये बेस्ट नौकरी निकली है। कौन कौन से पोस्टों पर निकली है? सिक्योरिटी असिस्टेंट के पद पर निकली है, एग्जीक्यूटिव और मल्टीटास्किंग के पोस्ट पर, mts के पद पर यह vacancy निकाली गई। तो वीडियो पूरा देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर आपको जो भी लेटेस्ट नौकरियाँ निकलती हैं उनकी जानकारी दी जाती है सबसे पहले और तैयारी करवाई जाती है। तो अभी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है और क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी रखी गई है, तो कंप्लीट जानकारी देंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दें, ये vacancy जो निकाली गई है, जो निकाली गई है intelligence bureau की तरफ से निकाली गई है। और vacancy जो है किसकी तरफ से निकाली, एसआईबी पोस्टों पर ये vacancy निकाली गई है। जो एसआईबी है, एसआईबी में जो vacancy निकाली गई है, तो यहाँ पर देख सकते हो सब्सिडरी intelligence bureau यानी कि एस एसआईबी कितनी है, तो एसआईबी ये यहाँ पर सैंतीस एसआईबीओ में vacancy निकाली गई है। तो यहाँ पर सैंतीस एसआईबी हैं और कौन सी एसआईबी में कितनी पोस्टें हैं खाली वो भी आप लोगों को बताने वाले। तो यहाँ पर देख सकते हो रैंक दी गई, कौन कौन से पोस्टों पर निकाली गई, कौन सी एसआईबी में, तो अगरतला एसआईबी यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें कौन से कौन कौन से यहाँ पर सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की पोस्ट रखी गई, कितनी पोस्टें रखी गई, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिक्योरिटी असिस्टेंट या एग्जीक्यूटिव बोले बात एक ही है। तो यहाँ पर टोटल कितनी जनरल की सात पोस्टें रखी गई, एससी की एक पोस्ट, एसटी की पाँच पोस्टें, ईडब्ल्यूएस की एक, टोटल कितनी चौदह पोस्टें रखी गई, किसके लिए हैं, तो यहाँ पर सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की अगर वहीं बात की जाए, mts जनरल की कितनी पोस्ट एक रखी गई जनरल की, इसी हिसाब से आप जो है कौन सी जो एसआईबी जो अगरतला एसआईबी है तो उसमें पोस्ट चेक कर सकते हो कितनी एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव सिक्योरिटी असिस्टेंट की हैं या mts जनरल की हैं। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और है, जो आपको ये एसआईबी दी गई उसके अंतर्गत जो आपको ये लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर आप अगरतला से बिलोंग करते हो, अगर इसमें अप्लाई करते हो तो आपको बांग्ला आना चाहिए और कोरबू और जो यहाँ पर जो लैंग्वेज दी गई हैं वो लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। उसी प्रकार से आप अगर सिंपल एरिया से बिलोंग करते तो यहाँ पर एसआईबी दी गई है, जैसे गुवाहाटी, हैदराबाद, इम्फाल, ईटानगर और जम्मू वगैरह, ये सैंतीस एसआईबी दी हैं। तो इसमें आप एसआईबीओ में जो है के अंतर्गत जो रैंक दी गई हैं उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो दो पोस्टों पर आपकी vacancy निकाली गई है, एक तो सिक्योरिटी असिस्टेंट की, दूसरी mts की पोस्ट निकाली गई। दसवीं पास सिंपल योग्यता रखी गई है। और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कितनी पोस्टें रखी गई हैं, सिक्योरिटी असिस्टेंट या एग्जीक्यूटिव बोले बात एक ही है। तो दो पोस्टों पर vacancy निकाली गई। टोटल पोस्ट पोस्ट रखी गई हैं जो सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की पंद्रह सौ इक्कीस पोस्टें रखी गई हैं। अगर वहीं बात की जाए mts की जनरल की, तो यहाँ पर एक सौ पचास पोस्टें रखी गई हैं। तो आशा करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे। तो अप्लाई की बात की जाए तो आपको यहाँ पर वेतन जो मिलेगा, वेतन की बात कर लेते हैं तो आपको जो वेतन ये मिलने वाला ये ग्रुप सी की vacancy है।
और इसमें वेतन आपको लेवल थ्री का मिलने वाला इक्कीस हज़ार सात सौ से आपका स्टार्ट होगा, उनहत्तर हज़ार सौ रुपये आपको मिलेगा। और साथ में यहाँ पर आपको इसके लिए जो vacancy एम टी एस की निकाली गई, इसमें क्या नहीं मिलेगा आपको, अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपको वेतन मिलेगा और साथ में ग्रेड पे भी मिलेगा। उसके बाद <clears throat> बात कर लेते हैं आपकी योग्यता क्या, दसवीं पास यहाँ पर सिंपल रखा गया है, दसवीं पास हो और जहाँ से आप अप्लाई कर रहे हो उस स्टेट का आपके पास क्या डोमिसाइल होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाओगे। अगर बात करें जाएँ जो एस आई बी दी गई उसके अंतर्गत जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए, जो टेबल में दी गई है तभी आप अप्लाई करें उसमें। अगर बात कर लें इसमें <clears throat> योग्यता की तो एज लिमिट इसमें कितनी रखी गई है, इसमें एज लिमिट सत्ताईस साल से आपकी सत्ताईस साल एज किसके लिए रखी गई है, तो सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के लिए आपकी एज सत्ताईस साल रखी गई है। अठारह से आपकी अठारह से सत्ताईस साल के अगर बीच में हो तो अप्लाई कर सकते हो। आपकी एज जो है पच्चीस ग्यारह, पच्चीस पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक आपकी जो है सत्ताईस साल अगर एज हो जाती है, अठारह साल हो जाती है तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। यानी कि अठारह और सत्ताईस के बीच में अगर आप पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक हो जाते तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। वहीं अगर बात की जाए और बाकी जो पोस्टें रखी गई हैं एम टी एस जनरल की, तो उसमें जो है कि एज कितनी रखी गई, अठारह से पच्चीस के बीच में हो तब इसमें आप अप्लाई कर सकते हो और आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। यहाँ पर नोटिफिकेशन में इन्होंने बता रखा, तो यहाँ पर आप लोग इसे पढ़ भी सकते हो। अब बात कर लेते हैं इसमें जो है आपका जो यहाँ पर बात कर लेते हैं जो आपका एग्ज़ाम होगा वो किस प्रकार से सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला। तो एग्ज़ाम आपका होने वाला है जो यहाँ पर टायर वन होने वाला है, कॉमन आपका एग्ज़ाम होगा। इसमें क्या है, सिक्योरिटी असिस्टेंट और एग्जीक्यूटिव और एम टी एस जनरल की जो पोस्ट हैं इसके लिए आपका एग्ज़ाम जो होगा ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप में आपके क्वेश्चन कहाँ कितने पूछे जाएंगे, तो आपके हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पाँच पार्टों से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन कौन से जनरल अवेयरनेस से और क्वांटिटी एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद numerical and novelty logical aptitude यानी कि रीजनिंग से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। उसके बाद आपके इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज से यानी कि, और आपके जर्नल, जर्नल स्टडीज़ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। माइनस मार्किंग आपकी रहने वाली वन बटे फोर, यानी कि अगर आप चार गलत कर देते हो तो एक आपका सही काट लिया जाएगा। तो <clears throat> इनसे आपके चार पाँच पार्टों जो है पांच पार्टों से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बीस बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का रहने वाला, आपको टाइम एक घंटे का मिलेगा। उसके बाद आपका दूसरा होगा टायर्स टू होगा, इसमें क्या होगा, ऑफलाइन ये डिस्क्रिप्शन होगा। इसमें क्या होगा, आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा, पाँच सौ वर्ड का आपको पैराग्राफ दिया जाएगा। वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, अगर आपको हिंदी में दिया गया है तो आपको इसे इंग्लिश में करना होगा, जो भी आपकी लोकल लैंग्वेज है उसमें कन्वर्ट आपको करना पड़ेगा। जो आपका रहने वाला है टोटल चालीस नंबर का रहने वाला एक न, और आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। और पार्ट रहने वाला है आपका पार्ट आपका सेकंड रहने वाला है, ये किसके लिए है? सिक्योरिटी एग्जीक्यूटिव के लिए ओनली ये रहने वाला है। स्पोकन एबिलिटी का to be S S assessed at the time tier second examination interview. तो इसमें क्या है, दस नंबर का ये रहने वाला आपका है। उसके बाद टायर सेकंड रहने वाला है, इसमें क्या है, इंटरव्यू पचास नंबर का आपका होगा। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है टायर सेकंड में एग्ज़ाम में क्वालिफाइंग नेचर है ओनली। तो क्वालिफाइंग नेचर के लिए क्या है, आपका जो होने वाला पचास नंबर का इंटरव्यू होगा उसमें आपको बीस नंबर लाने पड़ेंगे। और ये किसके लिए <clears throat> इसके लिए सेकंड के लिए रखा गया, ये सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के लिए रखा गया। उसके बाद ये रखा गया चालीस नंबर का एम टी एस जनरल के लिए रखा गया, चालीस नंबर का आपका होगा, उसके में आपको सोलह नंबर लाने पड़ेंगे। तो आपकी फ़ीस यहाँ पर कितनी लगने वाली है, तो आपकी फ़ीस लगने वाली है यहाँ पर, आपकी फ़ीस लगेगी यहाँ पर कितने रुपए, साढ़े चार सौ रुपये रखी, साढ़े चार सौ रुपये ये आपकी फ़ीस लगेगी, पचास ये पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस लगेगी चार्ज। तो पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है। आपके आवेदन पाँच नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे और पच्चीस नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हो। उसके बाद ये क्लोज कर दिया जाएगा। आवेदन आप सरकारी रिजल्ट से भी कर सकते हो, बाकी इनकी ये ऑफिशियल साइट दे रखी है, इस पर भी अप्लाई कर सकते हो आप लोग। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। Thank you guys.